कि वेटा आपको फॉन पॉइंट थी का जो पाच वा कृश्च्यट से बता रहे थे उसको थुरा सब फिर से एक बाद देख लीजिए उसके आगे का शुरू का जो लिखवाय तो वो तो रहेगा आपका डिवीजन आप कर भी लिये होगे बट एक बार फिर से देख लिजिए आप डिवीजन इसका सत्तरा आपका था वहाना पान सेवंटिन यानि वान डिवाइड़ बाइ सेवंटिन तो आपको इसी लूः करना है तो दसमलो बढ़ा आपका जीरो उतरा फिर जीरो फिर जीरो एक टो टेबल पढ़े के अगे न चाहें त्रपचे पचाइसी पचाइसी पंद्रा सव दसमल बढ़ा है जीरो आपको उतरेगा कि सत्राथ थे एक सो च्छार चालेस दस पचास यानि चैउदा जीरो तो सत्राथ थे पिर आपका 136 यहां पर बचा 4 हो गया 40 17 दूनी 34 यहां कितना है 6 हो गया 60 17 दूनी 34 17 क्यावन 17 तिरी 51 बचा कितना 9 हो गया 90 सत्रा पचे पचासी पचासी पांच नब्बे हो गया पचास सत्रा दूनी चाउंतिस चाउंतिस सोला हो गया आपका जीरो सत्रा नोई या एक सो तिरपन और साथ यानि आपका हो गया सत्रा चोपो हर साथ से बचा कितना दो गगया बीस सत्रा हिकम सकट रख सब्तरा थीन बीस हो गया थीजरो आप हो गया ब्सक्रा अता सिनद्धर jus Cara um एक बीस हो गया आपका ग्यारा जीरो सत्रच होंगा एक सव दो मचा कितना आठ हो गया असी सत्रच हो को अरसाठ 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 दो सत्तर अवद्दास यानी बारा हो गया एक सो बीस सत्रच सत्रें एक सो उननाईस आया कितना वान यानी अब हमारा फिर से से सफल वन प्राप्त हुआ जैसा हमने डिवाइट किया थो वन डिवाइड़ बाइस सेवं तीन पहले पाफ बार जाएगा फिर यहीडीर पाइब इनकम सस्थे और फिर दर उर्ट है टू थ्री फाइव टू नाइन फोर वन वन सेबन सेक्स फोर सेबन यानि इतने अंकों के आपकी पूनरा ब्रित्ति होगी अब इसके बाद हमारा अंक फिर सुरू हो जाएगा अर्था कि दसामलों के कितने अंक बाद एक दो तीम चार पांच छे साथ आठ नव दस ग्यारा बारा तेरा चुदा पंद्रा सोला दसामलों के सोला अंक के बाद पूनरा ब्रित्ति शुरू होगी यह था आपका पाचवा कुश्चन अब आते हैं आपके छठे कुश्चन पर तो आते हैं वन पॉइंट थी क्या जो छठा कुश्चन कुश्चन है कि पूइंट संख्याओं के अनेक उदाहरं दीजिए तो अनेक संख्याओं के आप उदाहरं दे सकते हैं जो पी अपान क्यों के रूप में हो जहां पर पी और पी आपका पूर्डांक है और जिनका एक के अत्रिक्त अन्य कोई उभाईरिश्च गुण खंड नहीं है और जिसका सांत दसमलव प्रसार है यानि हमें पी अपान क्यूं को उस रूप में व्यक्त करना है जिसका सांत दसमलव प्रसार है तो कि रूप की पर में संख्याओं के अनेक उदाहराद दीजिए तो पी अपान क्यूं के रूप की संख्याएं आप लिख सकते हैं कि तीन बटे पांच कि ग्यारा बटे दो कि तेरा बटे अब लिख देए एक सो पचीज फिर सत्रा बटे अब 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 यह पान क्यों के रूप की अनेक संख्याएं ली जा सकती हैं जिसका प्रसार सांत है तो सांत दसमलों प्रसार की हमको पर्मे संख्या लेनी है जो पी अपान क्यों के रूप की हो तो तरह तरह की संख्याएं सांत दसमलों प्रसार मोत जो ँश्यात के कुछ हंकों के बाद पूंटा विभाजित हो जाए और जिसका सर्स्थ प्राप्त हो difer 10 profiles हो तो मने एक एक जो करफें पर ले सकते हैं प्यपान क्यों के रूप का ऑगा और कि कि इनके जिनको अगर हम दसमलो की रूप में भी प्रदर्सित करते हैं, तो इनका दसमलो प्रसार सांत होगा. सांत दसमलो प्रसार की परिभासा से, क्या कहता है सांत दसमलो प्रसार? किसी परिमें संख्या के हर का अभाज गुणन खंड, या तो एक है आपका दो या दो की कोई घात हो। दूसरा कहता है, या फिर पांच या पांच की कोई घात हो। या फिर किसरा आप देख लेते हैं? दो की कोई घात तथा पांच की कोई घात का गुणन हो। तब तो हमारा जो परिमें संख्या रह आएगी वह हमारी सांथ दसमलोग प्रसार होगी। आगे इसमें कहा गया है कि काक्या आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि क्यूँ को कौई सा गुण आवस्य संतुष्ट करना चाहिए। तो हम अनुमान लगा सकते हैं कि क्यूं को क्यूं की अभाज संख्या का गुणन तू की पावर एन या फाइफ की पावर एम या तू की पावर एम इंटू की रूप का अभूगा तभी परिमे संख्याओं का दसमलव प्रसार सांत होगा आपको कई बार बताए भी थे कि सांत दसमलव तभी होता है जब परिमे संख्याओं यानि भिन की संख्याओं की संख्याओं हम अगर दसमलव की रूप में परिवर्तित करें तो दसमलव के कुछ सकत कुछ हस्तानवाद वा संख्याओं पूर्तिया विभादित हो जाए तुसी कंडिशन में होगा जब हर काभाज केवल दो की घात हो या दि दो या दो की कोई घात हो या फिर दो की घात गुड़े पांच की कोई घात हो तभी हमारा सांत दसमलव प्रसार आएगा अन्य तो प्रश्नवाली 1.3 का जो सातवा क। में सका कि ऐसी तीन संख्याओं लिखिए जिनके दसमलव प्रसार अन्य अनावसानि अनावर्ति हो कोई बड़ी संख्या नहीं लिखी सीधे लिखा है अन्य अनावसानी अनावर्ति मतलब होता है असांत अनावर्ति दसमलो संख्या तो हम इसको दिखा सकते हैं चुकि इनों ने तीनी संख्या कहा है तो आपका ही संख्या देख लीजिए संख्याएं जिनका दसमलो प्रसार आप यहां पर लेग दीजिए असांत अनावर्ति होता है वे हैं आप कहीं लीदिजिए इस अंडरोट टू अंडरोट थी अंडरोट सेबान अंडरोट एलेबान अंडरोट थर्टेन अंडरोट सेबनटीन यह सब हम कई संख्या ले सकते हैं इस तरह से कि जो हमारी असांत अनावर्ति होंगी उनका दसमलो निरूपर ही हम देख लेते हैं दसमलों के रूप की आसांत अनावर्ती इसको भी आप लिख सकते हैं झीरो पॉइंट वन वन जीरो वन डावल जीरो वन वन ट्रिपल जीरो वन वन है कि यह आप दिखा देजें या फिर प्र टू जीरो डावल जीरो टू टीपल जीरो कि यहाँ दिखा दिये सब ना वर कि रूप में व्यक्त कर सकते हैं यह आप से फूँछा गया था पूछा गया था कि आप को कई गई दिखा दिया कोई भी निख सकते हैं अरие अटव हैक है कि पर्मे संख्याओं पांच बटे साथ और नौ बटे ग्यारा के बीच की तीन अलग अलग वो भी अपर्मे संख्याओं ग्यात करनी हैं इनके बीच की अपर्मे संख्याओं करनी हैं तो इसके लिए अभीच की पर्मे संख्याओं करनी हो करनी होतीweise मूथसे बटा सकते में। लेकिन अगर पर्मे संख्या दी गई हो और कहा गया कि इन पर्मे संख्याओं के बीच की अपर्मे संख्या ग्यात कीजिए तो इसके लिए आपको करना होगा जो भी पर्मे संख्या दी गई है उसका आप दसमलो निरूपन कीजिए सबसे पहले तो सबसे पहले पांच बटे स साथ को दसमलों रोप में निरूपित करने पर तो यह करते हैं पांच बटे साथ को तसमलों के रूप में व्यत्थ करने पर अधा है कैसे हम दसमलों के रूप में करेंगे पांच में हम साथ से भाग दे देंगे तो करेंगे क्या पांच डिवाइड़ बाई से बाई पहले हम दसम्दो बढ़ाए जीरो सासता उन्चास बचा कितना एक दसम्दो बढ़ा था जीरो अपने आप आ जाएगा पिर साथ इक कम साथ बता कितना तीन, जीरो अपने आप आ जाएगा, क्योंकि एक बार दसमलों यहां लगा हुआ है, इसके बाद अगर जीरो क्या आओ सकता होगी, तो हम उतने जीरो लगाते जाएंगे, साथ चवक, 28, बचा कितना, 2, हो गया, 20, साथ दूनी, 14, बचा कितना, 6, हो गया, 60, साथ अठे, 56, बचा कितना, 4, हो गया, 40, फिर साथ पचे, 35, बचा कितना, 5, यानि देखो, यहां हमारा फिर 5 आ गया, यही जी से 5 बच्टे साथ, अब हमारी जे 5 लिखते भी हैं, उस साथ से भाग देते हैं, तो हमारा तेही चीज फिर से रिपीट हो जाएगा, यानि कि 5 बच्टे साथ बराबर, पांच बच्टे साथ बराबर, 0, 7, 14, 28, 5, यानि कि अब इसके आगे वाला क्या होगा, फिर 7, 14, 28, 5, फिर क्या आएगा, फिर आएगा आएगा, आपका 7, 14, 28, 5, यानि असांत अनावर्ति, अब हम फिर से करेंगे, इतों 5 बच्टे साथ का दसमलोनी रूपा था, अब हम करेंगे, 9 बच्टे 11 का दसमलोनी रूपा, करने पर करते हैं, 9 divided by 11, दसमलोन बढ़ा, जीरो उतरा, ग्यारा अठे, 18, बचा कितना, दो, जीरो अपने आप आजाएगा, ग्यारा एककम, ग्यारा, फिर क्या आया, 9, देखिए, जो फिर हमारा सेस्पल 9 आ गया, यानि कि यहीं चीज हमारा फिर रिपीट होना शुरू हुआ, इसका मतलब अब अगली बार हम ले जाएगे, तो फिर हमारा 818181 आता जाएगा, तो यहाँ पर हम लिख देंगे, कि 9 बढ़ते 11 बद का जो दसमलो निरूपण है, वो है हमारा 0.181 यानि इसका बार, यानि अब अगर घटाते हैं, तो 0.18181818181 यह आपका आता रहेगा, अब हमें क्या करना है, कि इसके और इसके बीच की अब आपको जाहेगे, जितनी संख्याएं लिखनी हैं, आप आराम से लिख सकते हैं, अर्थात पांच बटे साथ तथा नव बटे ग्यारा या इसी को लिख सकते हैं, 0.714285 तथा 0.81 के बीच की अपरिमेर संख्या, यह होगी आपकी, 0.714285 यह लगा दो बार, फिर इसको हम लिखे देंगे, एक तो यह हो गई आपकी, दूसरी हो जाएगी, 0.70, 7000, 7000, अब टू डार डार, एक यह हो गई, दूसरी आप लिख सकते हैं, अब टू जीरो, सेबन टू डबन जीरो, सेबन टू टू टिपल जीरो, फिर सेबन टू इस तरह से हम यहारे किया गई, और लिख सकते हैं, हम इसको, एट, जीरो, एट, डबन जीरो, एट, टिपल जीरो, यह हो गई हमारी, कई, अब देखिए, आप इसमें कई लिख सकते हैं, चुकि तीन ही कहें हैं, तो इसके और, और, जीरो, पॉइंट, एट, वन, के बीच की एक, दो, और तीन संख्या हैं, हमको प्राप्त हो गई, अब इसी रूप किसी में आप तो कई लिख सकते हैं, सब्सक्राइब सब्सक्राइब अगले सब्सक्राइब